हरा के बदले में पत्तों ऐसा येलोइश हो जाता है। यही है chlorosis. Chlorosis यानी पत्तों में chlorophyll की कमी। क्यों हो जाता है पत्तों में chlorophyll की कमी? हमारे प्यारे गुलाब की पत्तों की ऐसा chlorosis कैसे ठीक किया जा सकता है, यही है आज का टॉपिक। चलो शुरू करें। Hi friends, welcome to Planto Care. मैं हूं आपका गार्डनर दोस्त विप्लव। Chlorosis की बीमारी जिसमें leaf की वेन ऐसा हरा रहते हैं लेकिन दूसरा पार्ट येलोइश हो जाते हैं, इसके लिए आयरन की कमी माना जाता है। आयरन की कमी से ही ये बीमारी आते हैं। बस हमें जानकारी मिल गए आयरन की कमी से ही ऐसा होता है। आयरन दे दूंगा और हमारा पौधा ठीक हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल ही मत सोचना। ऐसा सोचोगे तो आपका जानकारी अधूरा रह जाएगा। Video लास्ट तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर लेना। जब हमें जानकारी मिल ही गए आयरन देना है, कौन सा आयरन देना है, हमें चिलेटेड आयरन देना है, क्योंकि चिलेटेड आयरन को हमारा पौधा जल्दी ही एब्जॉर्ब कर लेता है। चिलेटेड आयरन आसानी से मिल जाते हैं, अगर मार्केट में ना मिले तो ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। इस चिलेटेड आयरन को महीना में दो बार यानी पंद्रह दिन में एक बार देना है। आयरन देने के बाद भी कभी-कभी ऐसा दिखा जाता है कि रिज़ल्ट अच्छा नहीं आते, तो क्या करें, हमें मैग्नीशियम सल्फेट भी स्प्रे करना पड़ेगा। मैग्नीशियम सल्फेट यानी एप्सम सॉल्ट एक लीटर पानी में एक चम्मच बराबर मिलाकर छिड़काव कर दूँ तो जल्दी ही ये बीमारी ठीक हो जाते हैं। पट में चिलेटेड आयरन दे दिया, पौधे के ऊपर एप्सम सल्ट भी स्प्रे कर दिया, फिर भी कभी-कभी ऐसा दिखा जाते हैं कि हमारा पौधा ठीक नहीं हो रहा है। इसका कारण क्या है? इसका दो कारण हो सकते हैं। एक है ओवर वाटरिंग, ज़्यादा पानी देने के कारण हमारा पौधे की जो रूट है वो जल्दी ही ख़राब हो जाते हैं और ख़राब रूट मिट्टी से उसका पोषण तत्व को सही मात्रा से ले नहीं पाते। इसलिए हमारा गुलाब को ज़्यादा पानी कभी भी मत देना है, क्योंकि ज़्यादा पानी देने से एक chlorosis ही नहीं, और भी बहुत सारे बीमारी गुलाब को अटैक करते हैं। जब पट की मिट्टी ऐसा ड्राई हो जाए तभी पानी दो। दूसरा कारण जिसके लिए हमारा पौधा मिट्टी से आयरन ले नहीं पाते वो है मिट्टी की पीएच लेवल। गुलाब थोड़ा सा एसिडिक मिट्टी पसंद करते हैं। हमारा गमला की मिट्टी का पीएच लेवल अगर 6.5 टू 6.8 हो तो गुलाब के लिए सही रहते हैं। पीएच लेवल 6.5 से कम और 7 से ज़्यादा होने से हमारा पौधा मिट्टी से आयरन ले नहीं पाते, इसलिए गमले की मिट्टी को थोड़ा सा एसिडिक रखना पड़ेगा। गमले की मिट्टी को थोड़ा सा एसिडिक रखने का सबसे अच्छा तरीका है गमले में महीना में कम से कम दो बार दो मुट्ठी करके वर्मी कंपोस्ट मिला लो। अगर वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो पुराना गाय की खाद भी मिला सकते हो। यही है गुलाब की chlorosis के कारण। अगर आप यही कुछ स्टेप फॉलो करें तो आपकी गुलाब की पौधा chlorosis से जल्दी ही ठीक हो जाएगा। अच्छा रहो, स्वस्थ रहो। video आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद।